तो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अब हम देखेंगे, हेलो फ्रेंड्स, तो हम फ्रेंड्स अब देखेंगे कि किस तरह से हम चाइल्ड कंपोनेंट से पेरेंट कंपोनेंट में डेटा पास कर सकते हैं। अभी तक हमने देखा था कि पेरेंट कंपोनेंट से चाइल्ड में डेटा कैसे पास कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे देखिए ये डेटा पास किया हुआ है, तो यहाँ पे देखिए हमारे पास लिस्ट जो कंपोनेंट है ये चाइल्ड कंपोनेंट है, जो लिस्ट जहाँ पे एक एल आई है, और जो पेरेंट कंपोनेंट है यहाँ से यू एल एल आई में हमने डेटा पास किया हुआ था चाइल्ड के लिए। तो अब हम क्या करेंगे, लिस्ट से चाइल्ड में डेटा पास करेंगे, ठीक, तो उसे देखेंगे। अब यहाँ पे मैं जाता हूँ यूजर कंपोनेंट में। यूजर कंपोनेंट में एक चीज पहले आपको बताना चाहता हूँ मैं, लिस्ट कंपोनेंट के यहाँ पे हमने इनपुट यूज किया था, इनपुट यूज किया था तो ये जो आइटम है हमारा, ये आइटम और यूजर में आइटम यहाँ पे ये सेम है। अगर मैं इसको चेंज कर दूं, अगर मैं इसको कर देता हूं ओनली आइटम, तो क्या ये अब हमारा वर्क करेगा? ठीक है, देखिए अब वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि ये एरर दे रहा है, हमें एक एरर दे रहा है। ठीक है, क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि ये पहले सेम था, अब ये यहाँ पे चेंज हो गया है। यूजर की जो टेम्पलेट है और यहाँ पे जो लिस्ट का जो है यहाँ पे चेंज। तो अगर मैं यहाँ पर आइटम दे देता हूँ जो मैंने वहां पे रखा हुआ है नेम, तो उस केस में ये वर्क कर जाएगा। ठीक है, तो ये वर्क कर रहा है। ठीक, तो इनपुट के अंदर जिस तरह से यहाँ पे हमने अगर पास किया है, अगर ये मैच नहीं करता है ये आइटम और यहाँ पर आइटम लिस्ट आइटम मैच नहीं करता है, तो हमें उसका नाम यहाँ पे देना पड़ेगा। ठीक है, अब चलते हैं हम चाइल्ड से पेरेंट में किस तरह से डेटा पास कर सकते हैं हम। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक इवेंट बना लेता हूँ कि क्लिक पर मुझे कुछ डेटा पास करना है। ठीक है, आइटम क्लिक्ड एक फंक्शन मैंने यहाँ पे बनाया कि मैं किस पे क्लिक कर रहा हूँ। मैं अगर फाइव पे क्लिक करूँ तो फाइव डेटा मेरा पेरेंट कंपोनेंट में मिल जाए, तो मैं इसको यहाँ पे पास कर दूँ। कर दिया मैंने पास। अब ये फंक्शन मुझे यहाँ पे बनाना पड़ेगा, ऑन क्लिक्ड ऐसा कोई ये हो गया है, ये फंक्शन मैंने बना लिया यहाँ पे। ठीक है, अब ये जो आइटम है इसको हम पेरेंट में कैसे भेजें, ठीक, इसको पेरेंट में कैसे भेजें, तो इसको हम कर लेते हैं कि किस तरह का आएगा, डेटा टाइप दे देते हैं, स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू आएगी कुछ यहाँ से। अब यहाँ पे देखिए जिस तरह से एनोटेशन आउट इनपुट यूज हुआ है, एक होता है आउटपुट, एक एनोटेशन मैं यहाँ पे ले लेता हूँ आउटपुट, आउटपुट, और ये ऊपर यहाँ पे आउटपुट आ गया। जैसे इनपुट आया था angular कोर का ही, कोर मॉड्यूल का ही ये पार्ट होता है, जैसे इनपुट था ऐसे ही आउटपुट आ गया यहाँ पे। और फिर यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे मैं एक वेरिएबल जो मुझे पास करना है, जैसे कि आइटम वैल, आइटम की एक वैल्यू पास करनी है मुझे यहाँ से, ठीक है। तो आइटम की वैल्यू जो पास करूंगा वो मैं करूंगा यहाँ से न्यू इवेंट एमिटर से। एक इवेंट एमिटर, इवेंट एमिटर क्या करता है कि एक इवेंट जो होती है उस पर कोई वैल्यू एमिट करता है, कोई वैल्यू हमें एमिट कहीं भेजनी है, ठीक है। और यहाँ पर किस तरह की वैल्यू, स्ट्रिंग, और इस तरह से, ठीक। अभी ये एरर दे रहा है तो इसको भी एक फंक्शन की तरह इस तरह से लिखना पड़ेगा। ये देखिए ये हो गया। अब इसको किस तरह से एमिट करेंगे, अब ये जो वैल्यू है इसको लाते हैं यहाँ पे दिस डॉट और एमिट, एमिट फंक्शन में ये वैल्यू जो हमारी यहाँ पे मिलेगी ये यहाँ पे पास कर देंगे, ठीक। तो इवेंट एमिटर जो हमारा यूज होता है, इवेंट एमिटर होता है कि उस पर कोई भी वैल्यू, एक इवेंट पे, इवेंट हुई क्लिक इवेंट, क्लिक इवेंट पे कोई भी हमारी वैल्यू एमिट करनी है हमें, तो ये एमिट कर दी। अब ये हमारी इस वेरिएबल में सेट हो गई है वैल्यू। अब इसको हम पेरेंट में कैसे कैसे गेट कर सकते हैं, उसके लिए हम जाएंगे पेरेंट के टेम्पलेट में, जहां पे भी हमने क्लिक सेट किया है इसी पे सेट किया है, तो यहाँ पे इसको इवेंट ट्रीट करेंगे, इसको हमने एज ए इवेंट ट्रीट कर ली, और यहाँ पर यहाँ पे इवेंट, जो भी इवेंट एमिट हुई है वहां से वो यहाँ पे मिल जाएगी। अब इसको पेरेंट कंपोनेंट में जाएंगे और पेरेंट कंपोनेंट में जाते हैं, यहाँ पे मैंने पेस्ट किया इस तरह से, और यहाँ पे मैं ले लेता हूँ आइटम वेल स्ट्रिंग और इसको कंसोल करा लेता हूँ, कंसोल डॉट लॉग, ये हो गया। और यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे नहीं, पहले लिख देता हूँ child to child to parent, ठीक है, चाइल्ड टू पेरेंट। अब चलते हैं यहाँ पे कंसोल में ओपन करता हूँ, कोई एरर कंसोल में है नहीं अभी तक। अब मैं जाता हूँ यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, मैंने क्लिक किया यहाँ पे, तो देखिए चाइल्ड टू पेरेंट, ये कहाँ पे मैंने लिखा था, कंसोल कहाँ पे कराया, यूजर कंपोनेंट, जो यूजर कंपोनेंट पेरेंट कंपोनेंट है, तो उसमें देखिए मुझे नाइन मिल रहा है, नाइन पे क्लिक किया, अब थर्टीन पे क्लिक करूंगा तो थर्टीन मिल गया, फाइव पे क्लिक करूंगा तो फाइव मिल गया। तो इस तरह से हम चाइल्ड से पेरेंट कंपोनेंट में डेटा पास करा सकते हैं इवेंट एमिटर की हेल्प से, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे ले चलता हूँ और यहाँ पे फिर से एक बार दिखा देता हूँ कि मैंने क्या किया है। यहाँ पे जो मेरा चाइल्ड कंपोनेंट का जो टेम्पलेट है, यहाँ पे ऑन क्लिक इवेंट पे एक फंक्शन मैंने कॉल किया है और जिस पे मैंने कॉल किया है वो वैल्यू यहाँ पे पास कर दी है। फिर यहाँ पे मैंने क्या किया है, ये फंक्शन कॉल किया है, यहाँ पे ये वैल्यू मुझे मिली। अब ये वैल्यू मुझे एमिट करनी थी, एक वेरिएबल बनाया है मैंने आउटपुट टाइप का वेरिएबल। आउटपुट टाइप का वेरिएबल मतलब ये हमें पेरेंट कंपोनेंट में गेट करना है, मिलेगा आउटपुट, ठीक है। तो उस पर इवेंट एमिटर मैंने लगाया है, स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू मैं एमिट करूंगा। तो यहाँ पे देखिए इस पे दिस डॉट आइटम पे एमिट कर दी ये वैल्यू। उसके बाद मैं जाता हूँ पेरेंट कंपोनेंट के टेम्पलेट पे, ये जो वैल्यू थी मेरी यहाँ पे मुझे एज ए इवेंट मैंने इसको यूज कर लिया और यहाँ पे फंक्शन में डॉलर इवेंट मैंने यूज कर लिया। अब मैं इसके कंपोनेंट में ये फंक्शन बनाया और यहाँ पे मैं सपोज कर रहा हूँ कि मुझे सपोज किया कि मुझे यहाँ पे एज ए स्ट्रिंग वैल्यू मिलेगी और मैंने यहाँ पे कंसोल करा लिया। तो ये होता है चाइल्ड से पेरेंट में कैसे डेटा हम पास कर सकते हैं। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, please connect with me for more videos.